नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सभी बढ़िया होंगे। एंड आज ये जो आप फ़ोन देख रहे हो ये है Samsung Galaxy S20 FE fan edition. बोले तो मतलब ये जो पिछला वाला FE था उससे थोड़ा सा स्लाइटली बेटर है, मैं ऐसा ही कहूँगा। मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा बढ़िया फ़ोन है। एंड लिटरली अगर मैं बताऊं तो इसको अगर आप हैंड पे अपने पकड़ोगे, होल्ड करोगे तो काफ़ी तगड़ा एक प्रीमियम सा फील होगा। और देख सकते हो कि जो ये प्लास्टिक बैग है इसमें, जो कि एक मैट फिनिश के साथ आता है और इसमें फिंगरप्रिंट वगैरह नहीं आते हैं। एंड आज का जो इस स्मार्टफोन का मैं Review कर रहा हूँ वो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसे लेने की सोच रहे हो तो आपको ज़रूर इसे देखना चाहिए, क्योंकि इसकी तो सब पॉजिटिव पॉजिटिव बताएं, लेकिन मुझे कुछ निगेटिव बातें भी पता हैं जो अपने जहन में मैं छुपा के रखे हुआ हूँ और मन करता है कि बताऊँ तो ना, लेकिन फिर भी मैं बता दूंगा और वो लास्ट में बताऊंगा ना, आप भाग जाओगे देख के। तो चलो सबसे पहले शुरू करते हैं इसके चार्जर से। तो इसके साथ आपको 15 वाट का चार्जर देखने को मिल जाता है। एंड इसके पोर्ट्स एंड बटन्स की अगर बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हो कि पिछले वाला जो फ़ैन एडिशन था ये लगभग उसी के जैसा है, कुछ ही चेंज नहीं हुआ है। और वैसे ही ऊपर की साइड आपको सिम इजेक्टर टूल देखने को मिल जाता है। एंड अगर हम सिम को हटा के देखते हैं तो ये एक हाइब्रिड सिम कार्ड स्लॉट है, मतलब आप दो सिम या एक सिम या एक चिप लगा सकते हो, कुछ ऐसा वाला सीन कर दिया इन लोगों ने। लेकिन यहाँ पे हमें एंड्रॉयड 11 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, मतलब इसमें एंड्रॉयड 11 आता है इसके साथ में। और इसका AnTuTu score आप मैं आपको दिखा रहा हूँ जो कि है 625,954, मतलब 6,25,954। एंड इसका जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन 865 और ये ओनली एक ही वेरिएंट में आता है 8 and 128 GB वाले में। इसके अलावा हमें इसका दूसरा पीस देखने को नहीं मिलता है, जिसका प्राइस है 47,999, 47,999 में आपको मिल जाएगा। एंड इसकी डिस्प्ले की अगर बात करें तो भाई क्या ही बात करें, मतलब सैमसंग के सुपर AMOLED display को कौन नहीं जानता। मुझे इसकी डिस्प्ले अदर स्मार्टफोन्स की अकॉर्डिंग काफ़ी तगड़ी लगती है। और डिस्प्ले की बात ही कर रहे हैं तो बता दूं कि इसमें 6.5 इंच का FHD+ super AMOLED display देखने को मिलता है, जो कि सपोर्ट करता है 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। और रिफ्रेश रेट का नाम सुनते ही गेमर्स के तो मन में ना लड्डू फूटने लगते हैं, बेटा मन में लड्डू फूटा तो वही के शून्य हो जाता है। मतलब मैं बता नहीं सकता उनको, बस यही लगता है कि बस भाई इसमें 90 FPS support करेगा। तो हाँ, आप सही सोच रहे हो, इसमें 90 FPS तो फ़िलहाल सपोर्ट नहीं कर रहा है, लेकिन कितना कर रहा है मैं ये भी नहीं बताऊंगा, इसके लिए आपको लास्ट तक वीडियो देखना पड़ेगा। एंड बात करें इसके कैमरे की तो इसके साथ में हमें 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस, 12 मेगापिक्सल का वाइड एंगल एंड 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस देखने को मिल जाता है, एक बहुत ही अच्छी बात है। एंड फ्रंट कैमरा जो है वो आता है 32 मेगापिक्सल के साथ में। और इसका जो 12 मेगापिक्सल का कैमरा है तो कुछ लोग 12 मेगापिक्सल सुन के करेंगे तो उनको मैं बता दूं कि बेटा ये 48 मेगापिक्सल से कहीं ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ये एक फ्लैगशिप लेवल का स्मार्टफोन है। आपको ये चीज़ भूलनी नहीं चाहिए। एंड इसके साथ ही में इसका जो कहर ढाने वाला सीन है वो इसका 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस, जो कि सपोर्ट करता है 30x की जूमिंग को। एंड जैसा कि आप डिस्प्ले पे देख सकते हो, इसके द्वारा खींची गई जो फोटो मैंने आपको दिखा रहा हूँ वो कितनी तगड़ी ये खींचता है, मतलब क्लिक करता है। और जो इसके जो फ़ोटोज़ में शार्पनेस वगैरह है और इसकी जो डिटेल्स हैं वो बिल्कुल मेंशन है अच्छे से, कहीं पे हमें कोई दिक्कत नहीं मिलती है। एंड जो ब्लरिंग वाला सीन है वो भी काफ़ी तगड़ा है। तो कैमरे से तो मुझे इसकी कोई दिक्कत नहीं है। एंड जिस चीज़ से मुझे थोड़ी सी दिक्कत है वो मैं अब आपको बता देता हूँ। जैसे हमने स्टार्टिंग बताया था कि इसके मैं एक निगेटिव पॉइंट्स भी आपको बताऊँगा, और इसका निगेटिव पॉइंट्स थोड़ा सा मेरे नज़र में जो मुझे लगता है, मुझे नहीं पता मैं सही हूँ या गलत हूँ, आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बता देना। इसकी जो बैटरी है वो है 4500 mAh की, तो मतलब 4500 mAh की बैटरी इनफ है क्या, मतलब क्या सही है क्या 4500 mAh की बैटरी देना? क्योंकि जो सैमसंग गैलेक्सी S20 वाला जो मॉडल था वो मेरे एक फ्रेंड के पास है और 4000 mAh की बैटरी है उसमें। लेकिन भाई जो इसकी डिस्प्ले है ना वो मुझे लगता है कुछ ज़्यादा ही बैटरी को लेती है, यूज करती है। तो जिसके हिसाब से मुझे लगता है कि 5000 mAh की या 6000 mAh की बैटरी इनको देनी चाहिए थी, मतलब जो इन लोगों ने दी नहीं है। बस मुझे एक थोड़ा सा यही एक जो पॉइंट है मुझे डिसपॉइंट कर देता है यहाँ पे। अगर आप लोगों को ये सही लगता है गलत लगता है, आप मुझे नीचे कमेंट ज़रूर करना है। एंड इस बात को गोली मारो और देखो कि ये कितने ग्राफिक्स सपोर्ट करता है PUBG में। बोले तो गेमिंग टेस्ट वगैरह है, मैं पूरा गेम प्ले नहीं दिखाऊंगा, बस आपको दिखा रहा हूँ कि कितने ग्राफिक्स सपोर्ट करता है। एज you can see देख सकते हो आप कि यहाँ पे स्मूथ पे एक्सट्रीम एंड बैलेंस पे चेक कर लेते हैं। बैलेंस में भी एक्सट्रीम एंड HD में एक्सट्रीम, HDR में एक्सट्रीम, अल्ट्रा HD पर अल्ट्रा, अरे कहर ढा दिया यार इसने। मेरा जो iPad 8 generation जिससे मैं एडिट कर रहा हूँ प्रेजेंट में, ये भी साला अल्ट्रा HD पे ओनली हाई जाता है और HDR पे तो एक्सट्रीम का ऑप्शन ही नहीं है। क्या चल रहा है, मतलब सैमसंग ने तो अपने iPad 8 generation को पीछे कर दिया, बोले तो iPhone XR को पीछे कर दिया इसने। मुझे नहीं पता iPhone XR में कितने सपोर्ट करते हैं, लेकिन चिपसेट तो सेम है ना, 12 बायोनिक चिपसेट है उस पर भी और इसमें भी। खैर कोई नहीं, अब यहाँ पे तो लग गए। और जो लोग मुझे कहेंगे कि बेटा तू फंस गया, उनको मैं बता दूँ ये एप्पल है और हमारे कभी लगते नहीं और लग भी जाते हैं तो हम चिल्लाते नहीं। <laughs> तो अब मैं बता रहा हूँ आपको कि ये फ़ोन किन लोगों को लेना चाहिए और किन लोगों को नहीं लेना चाहिए। वैसे तो आप इतना वीडियो देखकर खुद ही समझ जाओगे कि क्या आपके लिए सही रहेगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ जैसे डेली यूजर्स हैं और उन्हें एक 5G smartphone चाहिए वो भी फ्लैगशिप लेवल का, तो वो बिल्कुल इसके साथ जा सकते हैं। जो गेमिंग वगैरह नहीं करते हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। और गेमिंग वगैरह हल्की फुल्की गेमिंग वाले भी इसके साथ जा सकते हैं, इतना बुरा भी नहीं है। और गेमिंग के मामले में तो बिल्कुल भी बुरा नहीं है भाई साहब ये। मैं बस इसकी बैटरी को ध्यान में रख के बोल रहा हूँ। मतलब अगर आप गेमिंग करोगे तो जैसे PUBG जैसा गेम अगर आप खेलोगे तो हो सकता है आपको दिन में 2 बार इसे चार्ज करना पड़े, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। 2 बार से ज़्यादा तीसरी बार आपको इसे चार्ज करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, बस यही मेरे को लगता है। और आप इसको बिल्कुल ले सकते हो, इसके साथ बिल्कुल जा सकते हो। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, बुरी लगी, कैसी लगी कमेंट करो। और जाते जाते कहूँगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलो, वरना मैं रात को आऊँगा सपने में और अपनी शक्ल दिखा के डरा जाऊँगा। Bye bye.